आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो, प्रश्न है यहाँ पर अभिकथन और तर्क से संबंधित। अभिकथन में कहता है यहाँ पर कि आनुवांशिक अभियांत्रिकी में न्यूक्लियेज और लाइगेज दोनों की आवश्यकता होती है और तर्क कहता है रिकॉम्बिनेंट DNA अणु में लाइगेज निक का निर्माण करता है। तो चलिए जानते हैं, अभिकथन में कह रहा है कि न्यूक्लियेज और लाइगेज दोनों की आवश्यकता होती है, वास्तव में होती है। तो यहाँ पर देखिए जानते हैं दोनों एंजाइम का काम हम पहले, क्या वास्तव में इसका प्रयोग होता है या नहीं होता है। तो ये न्यूक्लियेज एंजाइम का मतलब यहाँ पर है रेस्ट्रिक्शन एक्सोन्यूक्लियेज और रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज, है ना। दो प्रकार के एंजाइम का यहाँ पर यूज होता है, एक रेस्ट्रिक्शन एक्सोन्यूक्लियेज और दूसरा रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज, है ना। दो प्रकार के एंजाइम हो गए, इस दोनों का यहाँ पर प्रयोग होता है, है ना। जो पहला वाला एंजाइम है रेस्ट्रिक्शन एक्सोन्यूक्लियेज, यह क्या करता है, डीएनए के सिरों पर से न्यूक्लियोटाइड को हटाता है। सिरे पर से ये क्या करता है, न्यूक्लियोटाइड को हटाता है, ठीक है, न्यूक्लियोटाइड को हटाता है। जबकि दूसरा वाला जो है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज, यह क्या करता है, डीएनए के मध्य भाग में, है, डीएनए के मध्य भाग में यानी कि किनारे भाग को छोड़ करके मध्य भाग में विशिष्ट बिंदु पर कट करता है, है ना, विशिष्ट बिंदु पर काटता है। और इसके काटने से क्या होता है, यहां पर अगर ये कट होता है तो इसके काटने से यह निक उत्पन्न करता है, है ना। इसके कट करने से क्या होता है, यह निक उत्पन्न करता है। और जब इस जीन को हम दूसरे डीएनए के साथ जोड़ते हैं तो इस निक में क्या होता है, ये लाइगेज एंजाइम इसको जोड़ने का काम करता है। लाइगेज एंजाइम क्या करेगा, इसको लाइगेज एंजाइम जोड़ने का काम करेगा, है ना। क्या करता है ये लाइगेज एंजाइम जोड़ने का काम करता है, है ना। जो काटे गए सिरे बनते हैं निक के रूप में, तो दूसरे जिसमें प्लाज्मिड में जैसे डालना हो तो उसमें भी उसी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज का उत्पादन होता है, उसी के द्वारा उसके डीएनए को भी कट किया जाता है। फिर इस लाइगेज एंजाइम की सहायता से दोनों डीएनए को क्या किया जाता है, जोड़ करके रिकॉम्बिनेंट डीएनए का उत्पादन किया जाता है, है ना। तो ये होता है। तो इस तरह से यहाँ पर दोनों का दोनों न्यूक्लियेज का भी और लाइगेज का भी दोनों का यहाँ पर उपयोग होता है। इसका मतलब अभिकथन सही है। तर्क में कहता है कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए अणु में लाइगेज निक का निर्माण करता है, तो ऐसा नहीं है, लाइगेज निक का निर्माण नहीं करता है। यह रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज जो होता है यह भले कट करता है तो निक का निर्माण करता है, है ना। कौन ये निक निर्माण कर रहा है, तो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज। तो यहां पर लेकिन लिखा हुआ है कि यह जो है लाइगेज करता है, तो यह यहां पर गलत है। यानी कि हमारा यहां पर अभिकथन तो सही है लेकिन तर्क गलत है। इसका मतलब हमारे पास ये तीसरा नंबर विकल्प है जिसको हम लोग सही कह सकते हैं। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ये तीसरा नंबर। उम्मीद करता हूं आपको ये उत्तर समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।